Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 39, ठीक है। इससे पहले हमने एक से लेकर 38 तक, ठीक है, जितने भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 39 की, जो कि आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है और बीएससी आपका सेकेंड सेमेस्टर के लिए, ठीक है। पढ़ रहे हैं हम केमिस्ट्री। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 क्या पूछ रहा है, पॉलीमर वर्गीकरण, वर्गीकरण पर क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। पॉलीमर्स का जो वर्गीकरण है, ठीक है, उसको आपको बताना है कि उसका वर्गीकरण क्या होता है, किस तरह से उसको क्लासिफाई किया गया है। या आपसे इस तरह से पूछ लेगा पॉलीमर, पॉलीमर वर्गीकरण समझाइए, ठीक है। क्या करना है आपको, पॉलीमर वर्गीकरण जो है आपको समझाना है, ठीक है। तो इस तरह से किस आधार पर इनको जो है क्लासिफाइड किया गया है, ठीक है। किसका, पॉलीमर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो पॉलीमर का वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन, ठीक है। पॉलीमर को तो आप जानते ही होंगे, ठीक है, बहुलक जिनको अच्छे से पढ़ रहे हैं, ठीक है, शुरू से पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं पॉलीमर के क्लासिफिकेशन की या पॉलीमर का वर्गीकरण की, ठीक है। तो एक बार इसको पहले आप इस तरह से देख लें, ठीक है, छोटा सा। तो ये आपका एक वर्गीकरण है। चलिए क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर, ठीक है। तो यहाँ से आपके पॉलीमर या बहुलक का क्लासिफिकेशन होता है, किस किस आधार पर इसको बांटा गया है। सबसे पहला क्या हो जाएगा आपका नंबर एक, क्या है नंबर एक, based on origin of source, ठीक है। किसके आधार पर, इनकी उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। किसके आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है, उत्पत्ति के आधार पर बांटा गया है नंबर एक। दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर, इनकी संरचना के आधार पर, संरचना के आधार पर इनको बांटा गया है। थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा आपका नंबर तीन, बेस्ड ऑन मॉलिक्यूलर फोर्स, ठीक है, आणविक बल, ठीक है, इनके अणुओं के बीच में कौन सा बल लगता है उसके आधार पर इनको बांटा गया है, ठीक है। थर्ड नंबर क्या हो जाएगा आपका, आणविक बल के आधार पर भी इनको बांटा गया है, ठीक है। एंड फोर्थ आपका क्या हो जाएगा, based on mode of polymerization, ठीक है, यानी कि पॉलीमराइ पॉलीमराइजेशन के आधार पर, ठीक है, यानी कि बहुलीकरण, ओहो, मक्खी आ गई, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या है आपका? बहुलीकरण, बहुली बहुलीकरण के आधार पर, ठीक है। तो ये चार भागों में बांटा गया, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर आपका चार, ठीक है। तो इन चार भाग चार भागों में आपको बांटा गया है जिनमें अलग अलग आधार हैं। पहला क्या आपका उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा क्या है संरचना के आधार पर, तीसरा क्या है आणविक बलों के आधार पर, और चौथा क्या है आपका पॉलीमराइजेशन या बहुलीकरण के आधार पर, ठीक है। तो उत्पत्ति की बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा आपका नंबर एक क्या हो जाएगा आपका नेचुरल पॉलीमर, ठीक है। प्राकृतिक बहुलक आपके किसमें आ जाएंगे? उत्पत्ति के आधार पर, ठीक है। क्या हो जाएंगे आपके प्राकृतिक बहुलक, ठीक। दूसरा आपका क्या हो जाएगा सेमी सिंथेटिक, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका सेमी सिंथेटिक, ठीक है। अर्ध निर्मित, क्या हो जाएंगे आपके अर्ध निर्मित, ठीक है। सिंथेटिक, एक नेचुरल होता है, एक आपका सिंथेटिक होता है। नेचुरल मतलब प्रकृति में स्वतः पाया जाता है, ठीक है। और सिंथेटिक जो आपका बनाया जाए, ठीक है, जिसको बनाया जाए, ठीक है, जो मैन मेड चीजें होती हैं उन्हें हम कहते हैं सिंथेटिक, ठीक है। और थर्ड आपका क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा आपका सिंथेटिक पॉलीमर, ठीक है। तो ये पूरी तरह से कैसे होते हैं? मैन मेड होते हैं, ठीक है। सिंथेटिक पॉलीमर तीसरा पूरी तरह से मैन मेड होते हैं, इनको लैब में तैयार किया जाता है, ठीक है, इसको बना सकते हैं। दूसरा है आपका बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर, यानी कि संरचना के आधार पर इनको कितने भागों में बांटा गया है। नंबर एक क्या हो जाएगा आपका लीनियर पॉलीमर, ठीक है। कुछ पॉलीमर आपके कैसे होते हैं? रेखीय होते हैं, ठीक है, कैसे? रेखीय बहुलक। दूसरा क्या हो जाता है आपका ब्रांच्ड चेन पॉलीमर, ठीक है, कैसे हो जाएंगे? ब्रांच्ड चेन पॉलीमर, ठीक है, ब्रांच्ड चेन पॉलीमर आपके हो जाएंगे, ठीक। एक मिनट, वन मिनट, ठीक है, क्या था? ब्रांच्ड चेन पॉलीमर, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका शाखित श्रृंखला के आधार पर, श्रृंखला, ठीक है, यानी कि इसमें क्या होगा, मतलब कुछ शाखाएं कुछ इस तरह से आपकी इसमें निकली रहेंगी, ठीक है, जिन्हें हम ब्रांच्ड कहते हैं। एंड थर्ड क्या हो जाएगा? क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर, ठीक है, क्या हो जाएगा? क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर, ठीक है। तो ये आपका क्या रहेगा? क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर, जो आपकी साइड चेन होंगी उन्हीं की तरह एक और उसमें जाके आपका नीचे से जुड़ जाएगा। ये मक्खी बहुत परेशान कर रही है आज, ठीक है। तो इस तरह से ही क्या हो जाएगा? क्रॉस लिंक पॉलीमर। तो तीन प्रकार आपके इसके भी होंगे, किसके आधार पर? स्ट्रक्चर के आधार पर, ठीक है। थर्ड हम बात करेंगे बेस्ड ऑन मॉलिक्यूलर फोर्स, ठीक है, आणविक बलों के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है, तो इसकी हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो आणविक बलों के आधार पर आपके हो जाएंगे चार प्रकार, कौन कौन से हैं? फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा? इलास्टोमर, क्या हो जाएगा आपका? इलास्टोमर, यानी कि जो तनने योग्य हो, ठीक है, आपके आसानी से तन जाए, ठीक है, जो इलेक्ट्रिसिटी इलास्टिसिटी की तरह काम करें, ठीक है।
यौगिक। दूसरा हो जाएगा आपका फाइबर, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका फाइबर, यानी कि रेशों की तरह, ठीक है, किसमें बांटा गया है, रेशों में हो जाएगा। दूसरा थर्ड हो जाएगा थर्मोप्लास्टिक, ठीक है, कौन से, थर्मोप्लास्टिक, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका थर्मोप्लास्टिक, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक आपके अगर आप ताप को बढ़ा दोगे, ठीक है, क्या करोगे, ताप अगर आप इंक्रीज कर दोगे या ताप बढ़ा दोगे तो क्या हो जाएंगे, वो कोमल और मुलायम हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप क्या करना है, ताप को कम कर दिया, ठीक है, क्या कर दिया, ताप को कम कर दोगे तो उसी तरह से वो दोबारा आपके ठोस बन जाएंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो नायलॉन, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, नायलॉन हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ आपका हो जाएगा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है, थर्मोसेटिंग पॉलीमर। तो थर्मोसेटिंग पॉलीमर आपके क्या होते हैं, इनको फिर से बनाने के लिए दोबारा से पिघलाया नहीं जाता है, ठीक है, क्या नहीं किया जाता है, दोबारा पिघलाया ना जा सके, ठीक है, दोबारा से इनको पिघलाया नहीं जा सकता, ठीक है, नया बनाने के लिए, ठीक। तो ये केवल एक ही बार मोल्ट होते हैं, दोबारा इनको हम नहीं पिघला सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें एग्जाम्पल की तो क्या हो जाएगा, बेकेलाइट आपका और मैलेकाइट, क्या हो जाएगा आपका, बेकेलाइट, बेकेलाइट और आपका हो जाएगा मैलेकाइट, ठीक है, क्या हो जाएगा, मैलेकाइट, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है आपके थर्मोसेटिंग पॉलीमर के, ठीक है, क्या है, बेकेलाइट और मैलेकाइट, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट क्या था हमारा, based on mode of polymerisation, यानी कि बहुलीकरण की क्रिया के आधार पर कितने भागों में बांटा गया, दो भागों में, एडिशन पॉलीमर और आपके कंडेंसेशन पॉलीमर, ठीक है। तो एडिशन पॉलीमर क्या होंगे, जब छोटे छोटे आपके एकलक मिलके एक नई श्रृंखला का फॉर्मेशन करेंगे तो वो क्या हो जाएंगे आपके एडिशन पॉलीमर, ठीक है, यानी कि योगशील बहुलक। ओ, मक्खी परेशान कर रही है भाई। ये क्या होंगे आपके योगशील बहुलक, ठीक है, कैसे होंगे, योगशील बहुलक, ठीक है। तो इनमें क्या होंगे, छोटे छोटे अणु या मोनोमर मिलकर क्या करेंगे, एक लंबी श्रृंखला का फॉर्मेशन करेंगे, जिसे हम क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं, ठीक है। दूसरा कंडेंसेशन पॉलीमर, ठीक है, ये कैसे होंगे आपके संघनित, ठीक है, कैसे पॉलीमर होंगे, संघनित, जिनमें आपका H2O और अमोनिया जैसे कुछ मॉलिक्यूल जो है बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पॉलीमर का फॉर्मेशन होता है, उन्हें हम कहते हैं कंडेंसेशन पॉलीमर, ठीक है। तो ये तो था आपका क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर, ठीक है, क्या था, क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर। उम्मीद करते हैं सभी को समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. Video अच्छा लगे तो लाइक कर देना।